नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? क्या हाल है आप लोगों का? मुझे नहीं पता कि आप लोगों में से कितने लोग मेरे को जानते हैं, पहचानते हैं, पर मुझे ये लगता है कि मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करूँ और आप लोगों से अपने आप को पहचान करवा दूँ। आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम ViniYogi है और मैं पेशे से लोगों को विदेश में सेटल करवाने का रास्ता बताता हूँ। और परवरिश मेरी हरियाणा में हुई है। हरियाणा में एक बहुत खूबसूरत सा गांव है सेलंग। अब खूबसूरत सा मुझे तो लगता ही है कम से कम, क्योंकि आखिर गांव है मेरा। उसके बाद कुछ साल अम्बाला में, फिर कुछ साल दिल्ली रहा और उसके बाद फिर मुंबई सेटल हुआ और अब न्यूजीलैंड में रह रहा हूँ। क्योंकि अब सारा काम और बिजनेस सारा न्यूजीलैंड के अंदर है। अगर आप विदेश में आना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं तो रहना ही पड़ेगा ना। तो मैंने तो ठान ही रखा था कि मैं बाहर जाके सेटल होऊंगा, विदेश में रहूँगा, तो कहीं ना कहीं तो रहना ही था। सोचा न्यूजीलैंड में आके रह ले, तो न्यूजीलैंड ही चूज़ कर लिया। फिर उसके बाद अभी जब फॉलोवर से बात होती है तो सबका अपना अपना माइग्रेशन का स्ट्रगल है। कई लोगों से मिला, पाकिस्तानियों से, जब मैं यूरोप में था तो वहाँ पे पाकिस्तानियों का से मिला, मुलाकात हुई, बांग्लादेशीज मिले, श्रीलंकन से अपने इंडियन भाई लोग भी मिले मतलब, लेकिन सब लोग स्ट्रगल कर रहे थे। तो अपने देश को छोड़कर विदेशों में जाना, इसका एक अपना स्ट्रगल पीरियड रहता है। और ये एक जैसा, ये एक, एक इस तरीके का है जैसे मौत जैसा है। अब अपने देश को छोड़ के दूसरे देश में जाना एक तरह की मौत ही है एक्चुअल में। आप में से बहुत से लोग इस चीज़ से डिसएग्री करते हैं, लेकिन अगर आपने डिसाइड कर लिया है तो एक दिन तो आपको आना ही पड़ेगा। पर हम मान लेते हैं बिकॉज हम लोग उन सब लोगों के साथ हैं शायद। तो आज मैं जिस बारे में बात करना चाहता हूँ वो है होप, उम्मीद, और जिसके आगे सा, सारे शब्द फीके पड़ जाते हैं। आपने टाइटल तो पढ़ ही लिया होगा video का, तो हम उसी बारे में आज बात करना चाहेंगे। उम्मीद क्या है? जो सीखा और समझा ज़िंदगी से, और जितना दूसरे की गलती को देखकर सीखा, लोगों को करते हुए देखा, सही गलत, अच्छा बुरा, जो ज़िंदगी में घटा, आज उसी बारे में मैं बात करना चाह रहा हूँ आप लोगों के साथ।
अब देखिए, जितना हम सोचेंगे ना हमें मिलेगा उतना ही। अगर हम छोटा सोचेंगे हमें छोटी ही चीज़, उतनी ही चीज़ मिलेगी। अगर हम बड़ा सोचेंगे तो हमें बड़ी चीज़ मिलेगी। अब एक गलती जो मुझसे बचपन में हुई, चलिए उससे बात करते हैं। बहुत मिडिल क्लास फैमिली से था मैं। अब बहुत गरीब नहीं कहूँगा अपने आप को, क्योंकि अब मेरे माँ बाप ने अपनी बेस्ट कैपेसिटी से हम लोगों को पढ़ाया लिखाया, हमारी परवरिश की, और जो जो उनके पास रिसोर्सेज थे, संसाधन थे, जितना उनसे पुग पाया उन्होंने अपनी बेस्ट कैपेसिटी से हम लोगों को दिया। अब वो चाहे जैसा भी हो। तो ये कहना कि वो गरीबी के दिन थे तो ये बहुत गलत हो जाएगा मेरे लिए, मेरे ख्याल से। पर हम खुश खुश थे, खुश दिल थे, मतलब उस वक्त अच्छे दिन थे, सिमटे हुए दिन थे मतलब। और सबसे बड़ी बात, हमारी जो हैसियत थी उससे उससे रिलेटेड था, मतलब हमारी हैसियत जो थी उसी से रिलेटेड थे हमने। उस वक्त सोच बड़ी नहीं थी मतलब हमारी। तो उसी दौरान जो है बचपन में मेरी रियल सिस्टर को दो साइकिलें मिली, लेडीज़ साइकिल। बड़ा खूबसूरत किस्सा है, ध्यान से सुनिएगा। तो साइकिल क्यों मिली? उसने हरियाणा के अंदर टॉप किया था, हरियाणा स्टेट के अंदर। बहुत इंटेलिजेंट थी, वो डॉक्टर है। तो पहले तो जब वो टॉपर हुई हरियाणा के अंदर, तो उसको पापा ने एक उसके साइज़ की छोटी साइकिल दिलवा दी, अठारह इंच वाली, बिकॉज उसकी हाइट मेरे से छोटी है। मैं पाँच फुट इलेवन इंच हूँ, वो मेरे ख्याल से पाँच फुट दो या तीन इंच होगी। तो उसकी हाइट के हिसाब से उसको अठारह इंच की साइकिल मिल गई, जो मेरे लिए बहुत छोटी पड़ती थी, क्योंकि वो टॉपर थी, तो पापा ने उसको दिलवा दी। लेकिन आठ नौ महीने के बाद क्या हुआ, उसको स्कूल ने गिफ्ट कर दिया गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसको एक नई साइकिल मिल गई जो शायद बीस इंच के आसपास की थी, बट वो भी लेडीज़ साइकिल थी बिकॉज वो खुद फीमेल थी। तो उस वक्त मतलब लेडीज़ और जेंट्स साइकिल अलग अलग तरह की आती थी, जहाँ तक मेरे को याद है। आप लोगों ने भी वो टाइम देखा होगा। तो मैं तो पढ़ाई में हमेशा एवरेज ही रहा था, तो इसी वजह से मुझे लगता था कि टॉपर बनने की अपनी तो हैसियत ही नहीं है मतलब, या मेरी औकात ही नहीं है। तो इसलिए अब जिस रास्ते जाना है उसका रास्ता क्या पूछना, मतलब एक्चुअल में देखा जाए तो ये। तो मुझे तो लगता था कि भाई अपनी तो पढ़ने की तो ना औकात है, अपने बस का कुछ है नहीं, तो हमने कभी उसको चीज़ को परस्यू ही नहीं किया आगे। तो और साइकिल चलाना तो बहुत दूर की बात है, मतलब उस वक्त उस दौरान के अंदर मुझे अभी भी याद है, मतलब हम साइकिल जैसी बहुत बड़ी चीज़ मानी जाती थी, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी मतलब ये, किसी के पास अपनी साइकिल होना, स्कूटर वकूटर तो बहुत बाद की बात है मतलब ये।
तो ऐसा चलता रहा। बट कॉलेज में मैं और दीदी अब साथ आ गए। तब उसके कहने से मैंने बड़ी वाली साइकिल ले ली, उसको चलाना शुरू कर दिया कॉलेज में जाके। बड़ी शर्म आती थी उन दिनों जब मैं लेडीज़ साइकिल चलाता था। बट I love my दीदी very much, I love her so much. आज वो मेरे साथ नहीं है, बट I love हर। तो क्या होता था कि उसने जो कह दिया वो लोहे की लकीर होगी, and that's a boundary line for me. मेरे से करीब डेढ़ साल बड़ी है, बट वो जो कह देगी वो हो जाएगा, मतलब that's a boundary for me. मैंने उसके आगे कुछ सीखा नहीं कभी ज़िंदगी के अंदर, और ना कभी सीखने की ज़रूरत पड़ी मतलब। तो मेरी दुनिया मतलब बड़ी लिमिटेड और सिमटी हुई सी है मतलब। तो उसने जो बोल दिया दीदी ने वो करना ही मतलब। तो उसके बाद क्या कहते हैं, शर्म तो आती थी उन दिनों में <laughs> बट I love my sister. तो उसके बाद चलना शुरू कर दिया। अब जाते थे, लड़के बोलते थे लेडीज साइकिल पे आता है ये वो, बट ठीक है अपनी औकात नहीं थी तो अब अपने को जो मिला वो हमने उसमें सेटिस्फेक्शन करना शुरू करा। तो उसके बाद ग्रेजुएशन के बाद, ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के दौरान पापा का थोड़ा सा प्रमोशन हुआ, उनकी सैलरी गवर्नमेंट जॉब में थे, उनकी थोड़ी सी तरक्की होगी, उनको थोड़ा शायद फंड वंड आ गया होगा। तो वो बोलते एक दिन आके मेरे को कि भाई स्कूटर कौन सा लेना है। तो मैंने कहा स्कूटर लेना, साइकिल की तो औकात नहीं है हमारी, मतलब <laughs> समझ में, मतलब अब मतलब हमने अपने आप को बिल्कुल सेट कर लिया था अपने दिमाग को <laughs> कि अपना बस का कुछ है नहीं, तो जो है वो यही है एक्चुअल में। तो पापा बोलते स्कूटर कौन सा लेना है, तो मुझे लगा मजाक हो रहा है, मतलब ये यहाँ साइकिल तक तो मिल नहीं रही है और पापा स्कूटर दिलवाने की बात कर रहे हैं। मुझे लगा मतलब मैंने कहा अच्छा चलो ठीक, उस दौरान उन, ये उस दौरान की बात है जब हम बजाज चेतक लम्ब्रेटा वगैरह जैसे ये छोटे मोटे स्कूटर हुआ करते थे, मतलब कोई बहुत ज़्यादा स्टिफ कंपटीशन नहीं था। और वेस्पा स्कूटर जस्ट नया नया आया था मार्केट में, तो चेतक कब और एक, एक दो स्कूटर और थे। तो मुझे लगा पापा इनमें से कोई सस्ता वस्ता सा है वो ले लो आके, मतलब हमने तो वो लिमिटेड ही थाली देखी, मतलब छोटा ही चीज़ें देखी, मतलब हम छोटे शहर वाले लोग छोटी चीज़ें देखते थे, गांव से शहर, शहर से गांव, बस इतनी हमारी सोच थी। हमने ज़्यादा वो अमीरों वाले ख्वाब देखे नहीं कभी भी, हमने देखा ही नहीं या कभी सोचने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो एक तो लेडीज़ साइकिल की कशमकश चल रही है, मतलब उसको ले जाना कॉलेज के अंदर किसी तरीके से, बट ठीक है, तो किसी को कह नहीं पाया कुछ आज तक। और मुझे लगा पापा मजे ले रहे हैं, होता है ना साइकिल चलाने की औकात नहीं है, साइकिल मिल नहीं रही और ऊपर से बोले कि स्कूटर कौन सा लेना है। तो मुझे लगा पापा मजे ले रहे हैं कि स्कूटर पूछ के, और मुझे अपनी औकात पता थी, मतलब कि भाई मैंने बोला कोई भी सस्ते वाला ले लो, मतलब जो आपको लगता है, मतलब।
तो पापा बोलते हैं वेस्पा ले लेते हैं, तो दोनों बाप बेटे कूल लगेंगे। मतलब क्या बात कर रहे हो यार, स्कूटर में मतलब वेस्पा, मतलब उस दौरान में वेस्पा ही एक मतलब एक अलग ही ट्रेंड था। मतलब मैंने कहा नहीं नहीं हम सस्ते वाला ले लेंगे। मैंने कहा आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लो। बोले क्यों, क्या क्या हुआ मतलब। और वो इतना मतलब वल्नरेबल मोमेंट था मेरे लिए मतलब कि अचानक मेरे मुँह से सच निकल ही गया, मतलब अचानक सच निकल गया। तो मैंने बोला उनको मुझे नहीं लगता कि हम कभी ये लिख पाएंगे एक्चुअल में। मैंने कहा जिस तरीके से मैं, चूँकि अब हम ग्रो कर रहे थे मतलब उस वक्त मैं अगर बीस साल के आसपास का हो गया था, मुझे नहीं लगता कि मतलब आप ले पाओगे ये सब चीज़ें, क्योंकि एक लेवल के बाद ना हमको पता चल जाता है हमारी क्या औकात है एक्चुअल में। तो मैंने कहा आप ले नहीं पाओगे, और मेरे मुँह से सच निकल गया एक्चुअल में। तो मेरे जो डैड थे उन्होंने बड़ी हंस के मतलब बड़ी बेख्याली के अंदर मतलब बोल दिया, मतलब कहते पागल है क्या, अगर सोचने का सोचेगा नहीं ना तो होगा भी नहीं, सोचेगा नहीं तो होगा भी नहीं। आप ध्यान से सुनिएगा, सोचेगा नहीं तो होगा भी नहीं। तो पापा बड़े आराम से मतलब मेरे पापा बड़े कूल हैं, तो उनसे भी बात नहीं होती है, कई साल हो गए, बट वो बहुत कूल है। तो उन्होंने हंस के बड़े मतलब बेख्याली से बोल दिया, कहते हैं कि अरे सोचेगा नहीं तो होगा भी नहीं है एक्चुअल में। 1991 आई थिंक या 92 की बात है, शायद 1991 की बात है। तो ये शायद पहली बार था जब मैं वेस्पा स्कूटर चलाकर उस शोरूम से अपने घर तक आया, जबकि मेरे को स्कूटर चलाना आता भी नहीं था उस दौरान। नया स्कूटर पहली बार चला रहे हैं श्रीमान जी, योगी ViniYogi महोदय। तो चलाकर अपने घर तक लाया, पापा पीछे बैठे हुए थे। और फिर ज़िंदगी का फिर देखिए, बहुत साल अलग अलग शहर में रहे, बहुत काम किया, बहुत मेहनत की। और कितनी खूबसूरत बात है, छः साल से मैं लेडीज़ साइकिल चलाने की गिल्ट के अंदर पैदल पाँच किलोमीटर तक स्कूल आता जाता रहा। पाँच किलोमीटर उस दौरान स्कूल बड़े दूर हुआ करते थे, आज की तरह नहीं है कि आपके हर सौ मीटर के ऊपर एक स्कूल है, मतलब जैसे आजकल के बच्चे होते हैं हमारे, पाँच किलोमीटर दूर मेरे को पैदल जाना पड़ता था। साइकिल थी लेकिन मैं बस वो गिल्ट के अंदर नहीं चलाता था मतलब। और तुम्हें पता है लड़के बड़ी टांग खींचते हैं मतलब। और आज घर में खड़ी हैं हमारे दो हाइब्रिड कार और एक स्पोर्ट्स कार, तीन गा, लग्जरी गाड़ियां हमारे घर में खड़ी हुई हैं। आपको मैंने पीछे video में दिखाया भी था। तो गाड़ियों का अपने को बहुत शौक है। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि सोचेंगे नहीं तो होगा भी नहीं। और अगर आप सेटल होना चाहते हैं विदेश के अंदर तो सबसे पहले सोचना पड़ेगा। अगर सोच सेटल तो हो ही जाएंगे एक ना एक दिन, सोचना तो शुरू कीजिए। और छोटी सी बात से जो ये उम्मीद हुई है ना, वही आपको मैं सब शेयर कर रहा हूँ, अपने ज़िंदगी का उतार चढ़ाव, प्लस माइनस। एक कोशिश है आप लोगों के साथ सब साझा करने की।
तो इसके साथ साथ मतलब ज़िंदगी चलती रही। मेरे एक चाचा जी थे, मैं उनको बहुत मानता था, बहुत मानता था। पापा के बाद वही बड़े थे, था इसलिए बोल रहा हूँ कि अब वो इस संसार में है नहीं, अब वो इस दुनिया में नहीं है। तो एक बार आ, कुछ साल मेडिकल रैप की नौकरी करने के बाद मैं गांव में गया अपने, मेरे गांव से मेरे को बेहद लगाव है आज की डेट में भी, और मुझे लगता है कि मेरी आत्मा वहीं पे घूम रही है। एक्चुअल में मैं हूँ न्यूजीलैंड के अंदर, मेरे को लगता है मेरी आत्मा उस पहाड़ के अंदर ही है, गाँव के। तो मैं गांव गया, उस वक्त मैं मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की नौकरी करता था, तो बड़ी शाही नौकरी मानी जाती थी मेडिकल रैप की उस, उस दौरान में, मतलब नाइन्टीज़ के अंदर। तो गांव में गया तो चाचा जी मिले वहाँ पे, तो हमारे बीच में फ्रिक्शंस हैं, हमारे पारिवारिक फ्रिक्शंस हैं, मतलब चाचा जी के साथ, मेरे फादर के और बाकी भाइयों के, मतलब आपस में, लेकिन अपने को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो चाचा जी मेरे लिए सब कुछ थे मतलब। तो इसलिए नहीं है कि आज वो नहीं है इसलिए बोल रहा हूँ, मतलब मैं ज़िंदगी में उनके साथ बहुत कंफर्टेबल था और मैं उनको पता भी था ये सब चीज़ें, वो ऊपर से सुन रहे होंगे ये सब चीज़ें बैठ के। तो उनसे मुलाकात हुई। अब उनसे ज़िंदा दिल इंसान मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा एक्चुअल में। बहुत बड़ा दिल था उनका, मतलब मतलब एकदम राजा बाबू वाले इंसान थे वो। तो पूछने लगे कि अरे यार मुंह लटका के क्यों बैठा हुआ है? तो मैं अपने घर के बाहर कोई छोटा सा कॉर्नर था, मतलब वहाँ पे एक दिन बैठे, मतलब उकड़ू बैठे हुए, तो अपने ऐसे ऐसे बैठा हुआ मैं मुंह लटका के। शाम का टाइम था, अप्रॉक्सीमेटली चार बजे के आसपास का। तो पूछे बेटा क्या हुआ, मुंह लटका के क्यों बैठा हुआ है? तो मैंने कहा कि अपने से मेडिकल रैप की नौकरी होने वाली है नहीं, अपने बस का तो है नहीं। मैंने अपने छोटे वाले चाचा जी को, उनसे जो छोटे वाले ब्रदर थे, उनके सबसे छोटे वाले भाई थे, छोटे वाले चाचा जी को देख के मैंने मेडिकल रैप की जो नौकरी ज्वाइन तो कर ली और चार पाँच साल हो भी गए थे मतलब, और सेटल था मतलब, और बहुत अच्छा पैसा कमा रहा था। और उस उस दौरान मतलब मेडिकल रैप होना ही एक मतलब शाही नौकरी मानी जाती थी मतलब, और पैसा तो था ही मतलब, medical rep, gift, samples, doctor से मिलना, इंग्लिश बोलना, मतलब ये सब मतलब वहीं से ही स्टार्ट हो गया था। मतलब अपने हिंदी मीडियम के पढ़े हुए आप लोगों को तो पता ही है, देसी आदमी, लेकिन वो मेडिकल रैप की जॉब ने काफ़ी कुछ ज़िंदगी में सिखा दिया था। तो मैंने कहा कि अपने को समझ में नहीं आ रही है नौकरी, मतलब मेरे को नहीं करनी है जॉब वॉब, ये कोई जॉब थोड़ी है मतलब। जिस चीज़ के लिए मैं बड़ा डेस्परेट था मेडिकल रैप की नौकरी करने के लिए, कुछ साल के बाद उससे मन उब गया मतलब एक्चुअल में। और उस दौरान मेडिकल रैप की जॉब मिलने के लिए लोग तरसते थे और अपने लिए जो कुछ है ही नहीं मतलब जैसे। तो बोले क्या करना है मतलब। तो मैंने कहा कि भाई अपने को तो ये करना नहीं था एक्चुअल में। तो मैंने कहा नौकरी छोड़नी है, और सोचता हूँ कि छोड़ भी दिया अगर करूँ तो करूँगा क्या एक्चुअल में। तो बोले पहले सोच लो आगे करना क्या है, प्लान करो, और अगर फियर में डरते ही रहोगे, फियर में अगर डरते ही रहोगे तो ज़िंदगी तो और डराती रहेगी।
छोड़ो इसको, अगर अगर तुम्हें कोई जॉब की दिक्कत है छोड़ दो इसको, फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम है, मैं बैठा हूँ यहाँ पे। तो कहते पापा से मत बात करना, तुम सीधे जयपुर मेरे पास आ जाना और मेरे पास रह लेना आके, और वहीं मैं तुम्हारे को जयपुर के अंदर कहीं सेटल करवा दूंगा। उनके बहुत लिंक्स थे मतलब, बट वो बहुत सोशल आदमी थे मतलब एक्चुअल में, और उनके बड़े बड़े बिजनेसमैन से नेटवर्किंग थी, ये मैं जानता था। मुझे नहीं पता उनके पास कितना पैसा था, मुझे नहीं लगता प्रोफेशन से वो टीचर थे, मतलब एक प्राइवेट स्कूल के टीचर, बट उन्होंने ज़िंदगी में सर्कल बहुत कमाया। मुझे नहीं लगता पैसा वैसा इतना कमाया होगा, मतलब देख के लगता है, बट उन्होंने सर्कल बहुत कमाया। और वो सुबह चार या पाँच बजे निकलते थे ट्यूशन करने और रात के दस बजे घर पे घुसते थे, ये उनका शेड्यूल था। मैं बहुत बार गया उनके पास जयपुर, और जयपुर भी एक तरह से उस वक्त दिल्ली को इतना नहीं माना जाता था, जयपुर को बहुत माना जाता था। तो बोले जयपुर में मेरे पास आके रह लेना, कोई दिक्कत नहीं है। और मुझे नहीं पता मतलब उनका नेटवर्क था या नहीं था, बट इतना मैं कहना चाहूँगा कि पता नहीं कहाँ से वो सब हुआ। और अचानक बोलते हैं वो, कहते बड़ा सोचोगे नहीं ना और डरोगे तो कभी आगे बढ़ ही नहीं पाओगे। अगर सोचोगे ही छोटा तो छोटे ही रह जाओगे। कहते सोचो बड़ा, जो सोचना बड़ा सोचना है। और कुछ दिन बाद फिर हमने कर दिया रिज़ाइन, और उसके बाद मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। वो मेडिकल रैप की जॉब छोड़ दी, उसके बाद मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा कभी भी। मुझे नहीं लगता उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा होगा, बट सारी ज़िंदगी उन्होंने राजा की तरह निकाली। He live just like a king. और मैं बहुत इंस्पायर हूँ उनसे, बहुत इंस्पायर हूँ। He live like a king. उनके मुझे अभी भी याद है, पर्स में पैसे नहीं हुआ करते थे, बट पता नहीं कहाँ से, मतलब उनको अगर बोल दो ना कि मेरे को रात को दस हज़ार रुपये चाहिए, उस दौरान में दस हज़ार रुपये बहुत बड़ी बात होती थी, वो ला देंगे आपको दस हज़ार रुपये। भगवान जाने वो चोरी करें, डाका डाले, कहाँ से लेके आए, बट मुझे नहीं पता। अगर उनको उस दौरान में मतलब दस हज़ार रुपये बोल दी जाते थे, वो शाम को टेबल पे ला कर रख देंगे। ये, ये उनके अंदर गट्स थे मतलब, और पता नहीं कहाँ से और कैसे करते थे, बट ही इज़ ब्रिलियंट. तो हमेशा कहते थे कि सोचेंगे तो बड़ा ही सोचेंगे, और सोच पे कभी भी समझौता मत करना। उन्होंने हमेशा मेरे को बोला, कहते सोच पे कभी भी समझौता मत करना। मुझे आज भी उनकी ये शब्द कानों में गूंजते रहते हैं। मतलब इसी बारे में एक उनका एक और किस्सा याद आ गया। उस वक्त मेरे ख्याल से हम लोग चौदह पंद्रह साल के हुए होंगे। तो गांव की चौपाल में, गांव मेरे को जैसे मैंने बताया बहुत पसंद है मतलब, तो गांव में लोग हुक्का बीट हुक्का पीते थे ग्रुप में बैठ के, मतलब कज़न्स लाइक you know, और नए नए जो दोस्त बने आपके, तो वहीं पे मतलब बैठ के वो चौपाल के ऊपर मतलब गपशप हुआ करती थी उनकी। तो उसी दौरान मतलब अपने कज़न और फ्रेंड्स के साथ बैठे हुए थे, मैं सडनली पीछे से चला गया, तो वह उनकी बातें सुन रहा था, मैं क्या बात कर रहे थे वो।
तो शायद खाना लेट हो रहा होगा उनको, तो उसमें से एक बोलता है, कहते हैं क्या ही होता अगर बाजरे की रोटी और साथ में प्याज आ जाती और सरसों का साग आ जाता। तो दूसरा बोलता है भाई राबड़ी और छाय होती तो और भी बढ़िया मजा मजा आता था। राबड़ी बो, बोलते हैं बेसिकली एक जो अपना छाय, जो लस्सी जो होती है उसको जौ के आटे को डाल के मतलब कढ़ी की तरह उसको बनाते हैं और सुबह उसको छाय के अंदर मतलब लस्सी के अंदर डाल के मिक्स कर देते हैं, तो उसको राबड़ी बोला जाता है हमारे हरियाणा के अंदर। तो राबड़ी और कहते छाय मतलब लस्सी अगर हो जाती साथ में तो बड़ा मज़ा आ जाता मतलब। तो चाचा जी बोलते हैं <laughs> कहते हैं अरे सोचिए, अरे हो तो कम से कम पनीर सोच लो, <laughs> गुलाब जामुन सोच लो, या कोई चिकन विकन सोच लो, या कोई एग्जॉटिक आइटम सोच लो मतलब यार। कहते सोचना है तो मतलब सोच में भी कंजूसी क्यों कर रहे हो। कहते सोच ही अगर सूखी रोटियों तक रखोगे तो जब तक वो प्रैक्टिकली में कहते हैं कि सच्चाई में कहाँ तक जाओगे। अगर मान लो बाजरे की रोटी के अंदर ही मतलब सोचोगे तो आप मिलेगा क्या एक्चुअल में। तो सोचना है तो कम से कम पनीर वगैरह कुछ तो मतलब एग्जॉटिक तो सोच ही सकते थे मतलब। तो कहने का मतलब ये है कि आज न्यूजीलैंड में आके ये सब सपना सा ही लगता है एक्चुअल में मुझे तो। मुझे आज भी लगता है मैं ड्रीम में ही जी रहा हूँ मतलब एक्चुअल में। एक वो भी दिन अपने थे जब वो स्ट्रगल का टाइम चल रहा था, और आज भी दिन अपने ही हैं जब ये सब लग्जरी चीज़ें हैं अपने साथ में। और कुल मिला के बात ये है कि एक नई कोशिश ये है कि इसमें आप सबका प्यार चाहिए। आप सब सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, अगर आपको ऐसे ही बातें मेरे से करनी है, डिस्कस करनी है, प्यार भरी बातें, कुछ गिले शिकवे एक दूसरे से कहने हैं तो आप कहिएगा, कमेंट में कीजिएगा कैसा लगा आपको। और इस लंबे सफ़र में कितने शहर बदले, गरीबी देखी, स्ट्रगल देखी, बट आज सब न्यूजीलैंड के अंदर सेटल है, सब कुछ सेटल है। ये सब ऊपर नीचे उतार चढ़ाव ज़िंदगी के अंदर चलते रहते हैं। तो और इन्हीं सब का नाम उम्मीद है एक्चुअल में देखा जाए तो, इन्हीं सब का नाम उम्मीद है एक्चुअल में। उम्मीद पे ही दुनिया है। और मैं सब अपने भाइयों और दोस्तों को बताना चाहूँगा कि जो हमने गलती करी या दूसरों ने गलती करी, आप उनको अपने आमने सामने देखते हैं तो वो गलतियाँ आप लोग मत कीजिएगा। हमसे सीख लीजिएगा, हमारे से एक्सपीरियंस शेयर कर लीजिएगा। जो मेरे साथ के लोग हैं, जो मेरे से नई जनरेशन आने वाली बात कर रही है, या हमसे कोई मोटिवेट होते हैं, या आप लोगों में से जितने भी फॉलोअर्स हैं जो मेरे को हर दूसरे तीसरे दिन फ़ोन करते रहते हैं, घंटों बात करते रहते हैं, तो आप सब लोगों से मेरी गुजारिश है कि मतलब अपना कीमती वक्त से थोड़ा सा टाइम निकाल के आप मेरे को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मेरे चैनल को प्यार दीजिएगा। आप लोगों से ढेर सारी बातें करना चाहता हूँ और अपना प्यार इस video को ज़रूर दीजिएगा। तो अब मैं आपसे अलविदा देता हूँ, अपने नए video के साथ जल्द ही हाजिर होऊंगा। धन्यवाद।